हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study circle 24 में। तो स्टूडेंट्स, आज का वीडियो आप लोगों के असाइनमेंट का आंसर लेकर आए हुए हैं, ठीक है। तो आज का ये वीडियो छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल के द्वारा जो आपको असाइनमेंट दिया गया है अगस्त महीने का, आपको असाइनमेंट लिखना है। 10 सितंबर से पहले पहले लिखकर आप सभी को जमा करना है। तो चलिए आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कक्षा दसवीं विषय सामाजिक विज्ञान का असाइनमेंट का आंसर, ठीक है। तो आप सभी असाइनमेंट के आंसर को आप अच्छे से लिखेंगे, आपको सारे असाइनमेंट के आंसर आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिल जाएगा। अगर आप लिख भी चुके हैं तो आप उसको एक बार मिलान ज़रूर कर लें, बिल्कुल आपको क्लियर स्वच्छ राइटिंग में आपको सारी चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। पहला प्रश्न देखेंगे। इससे पहले यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपके असाइनमेंट से संबंधित, आपके क्लास से संबंधित, ठीक है, जो भी छत्तीसगढ़ बोर्ड के से संबंधित जितनी भी जानकारी होगी आपको सबसे पहले मिल जाएगी चैनल के माध्यम से, ठीक है, वीडियो के माध्यम से, ओके। और साथ ही आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, जिससे कि आपके असाइनमेंट के जितने भी वीडियो हैं जैसे ही अपडेट होते हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके, ओके। तो चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न है, अगर हम जंगलों की लकड़ियों का उपयोग करना चाहते हैं तो उनके नवीनीकरण चक्र से कैसे मेल बिठाएंगे। देखिए इसका उत्तर लिखेंगे आप, अगर हम जंगलों की लकड़ियों का उपयोग करना चाहते हैं तो उनके नवीनीकरण चक्र से मेल बिठाने हेतु निम्न प्रक्रियाएं अपनानी होगी। पहला, हम केवल वे ही लकड़ियां चुनें जो पेड़ की डालियां सूख चुकी हैं। दूसरा, ध्यान रखें कि केवल जर्जर और पुराने पेड़ ही काटें। तीसरा, यह ध्यान रखें कि जितने पेड़ हम काट रहे हैं उससे कहीं अधिक पौधे लगाकर उन्हें पेड़ के रूप में विकसित होने तक उनकी देखरेख करें। चौथा, हम इस प्रकार से लकड़ी एकत्र करें कि किसी पेड़ को नुकसान न हो। दूसरा प्रश्न देख लीजिए, औद्योगिक समाज का प्राकृतिक संपदा के प्रति क्या सोच है? क्या वे भी इस संपदा का उपयोग आदिवासी समाज की तरह ही करते हैं? तो देखिए इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे, प्रागैतिहासिक काल में मनुष्य प्रकृति जीवी था। वह पत्थर के औजारों से कंदमूल फल खोद कर खाता और जानवरों का शिकार करता था। इसी प्रकार से आगे भी जो लिखा हुआ है आप बिल्कुल स्पष्ट अक्षरों में लिखा हुआ है, तो आप उसे नोट कर लीजिए।
ठीक है, और भी आपके जो गणित विषय का है और साथ में विज्ञान और हिंदी और अंग्रेजी के वीडियो पहले ही अपडेट किए जा चुके हैं, अपलोड हो गए हैं, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए या फिर आप वीडियो के प्लेलिस्ट पे जाकर देख लीजिए। ठीक है, जो आपको यहाँ पर Study Circle 24 का जो लोगो दिख रहा होगा वहाँ पर आप उसको टच करें तो आपको पूरी वीडियो की लिस्ट मिल जाएगी, तो आप वहाँ से अपना क्लास देखकर आप वहाँ देख सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला प्रश्न देख लीजिए। प्रश्न नंबर तीसरा है, इंदिरा गांधी नहर कमांड क्षेत्र पर टिप्पणी लिखना है। ठीक है, तो उसके आंसर को आप यहाँ से लिखिएगा कि इंदिरा गांधी नहर राजस्थान की प्रमुख नहर है, इसका पुराना नाम राजस्थान नहर था। यह राजस्थान प्रदेश के उत्तर पश्चिम भाग में बहती है। इसे राजस्थान की मरुगंगा भी कहा जाता था है। और राजस्थान की महत्वाकांक्षी इंदिरा गांधी नगर परियोजना से मरुस्थलीय क्षेत्र में सिंचाई के साथ ही पेयजल और औद्योगिक कार्यों के लिए भी पानी मिलने लगा है। नहर निर्माण से पूर्व लोगों को कई मील दूर से पीने का पानी लाना पड़ता था, लेकिन अब परियोजना के अंतर्गत 1200 क्यूसेक पानी केवल पेयजल उद्योग, सेना एवं ऊर्जा परियोजनाओं के लिए आरक्षित किया गया है। ठीक है, ये हो गया। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। अब देख लीजिए चौथा प्रश्न है, ऐसे उदाहरण सोचिए जहां वस्तुएं और सेवाएं व्यक्तिगत स्तर की अपेक्षा सामूहिक स्तर पर उपलब्ध कराना अधिक सस्ता और कारगर होगा। ठीक है, ओके, तो नेक्स्ट इसका आंसर हो जाएगा, आप यहाँ से लिख सकते हैं, पॉइंट में दिया है, चार पॉइंट लिखा है, आप इसको बिल्कुल अच्छे से लिख लीजिए। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखिए, पांचवा प्रश्न है, वीडियो को पॉज करके लिख लीजिएगा। और यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप telegram channel से आप ज्वाइन हो जाइए, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक भी दिया गया है, तो आप वहाँ भी ज्वाइन हो सकते हैं। और यदि कोई आपको डाउट है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। पांचवा प्रश्न देखिए, महिलाओं की बेहतर शिक्षा के लिए और क्या-क्या उपाय करना चाहिए, अपने विचार लिखिए। तो आप यहाँ से अपने विचार भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक पहुँचाइए। ओके, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and best of luck.